अक्सर हमारे कपड़े छोटे मोटे जगह से फट जाते हैं, राइट, सिलाई निकल जाती है तो हमें दर्जी के पास जाना पड़ता है और दर्जी के भी अलग टैंट्रम्स है, प्रोफेशनल दर्जी तो करना ही नहीं चाहते, वो बोलते ये सब काम हमसे नहीं होगा। या आजकल के टाइम पे जब कोरोना है तो बाहर जाके काम करना भी सही नहीं है। तो ऐसे सब टाइम पे जब छोटी मोटी सिलाइयाँ आपको करनी है तो उसके लिए ये चीज़ तो बेस्ट है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इसके बारे में सारा कुछ डिटेल, इसको यूज़ कैसे करना है, इसका अनबॉक्सिंग। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से आपको पता ही है क्या करना है, जल्दी से Like कर दीजिए इस वीडियो को। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग कंटेंट हमेशा आपको मिलते रहें। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो।
तो ये है एक नन्ना सा मिनी portable sewing machine. आप देख सकते हो कि इसका स्ट्रक्चर जो है बहुत ही छोटा सा है और बहुत Portable है। मेरे हाथ के से थोड़ा सा ही बड़ा है, ये बहुत हल्का है, तो आप पर्स में डाल के इसको कहीं भी कैरी कर सकते हो। आप ट्रैवलिंग पे भी इसे ले जा सकते हो। मशीन में लगने वाली छोटी मोटी हर एक चीज़ें आपको इसके साथ मिल जाएगी। सुई, बॉब, एक्सटेंशन, स्प्रिंग और धागा डालने के लिए कॉर्ड, एवरीथिंग आपको इसके साथ ही मिलेगी। अलग से आपको कुछ बाय करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपके हिसाब से आप मार्केट से अलग-अलग थ्रेड्स खरीद सकते हो। बहुत ही आसानी से आप घर में ही अपने कपड़े सिल सकते हो। तो देख लेते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, इसको कैसे यूज़ करते हैं। सबसे पहले तो मैं बता देती हूँ कि ये जो है ट्रिपल ए बैटरी से चलता है। तो यहाँ पे आपको चार बैटरी डालनी होगी जो कि डिवाइस के साथ नहीं आता है, अलग से आपको ये ख़रीदना होगा। बस इसको स्लाइड कर दीजिए और ये बंद हो जाता है। पर आपके पास में अगर बैटरी नहीं है तो आप इसको अडेप्टर की मदद से भी चला सकते हो और ये इलेक्ट्रिसिटी पे भी चलता है, तो आप इसको नॉन स्टॉप यूज़ कर सकते हो। मशीन को चलाने के लिए बस आपको क्या करना है, इस तरह से आपको अपने हाथ पे पकड़ना है और ऊपर जो बटन है उसको दबाओगे तो बस मशीन चलने लगती है। मशीन की जो बॉडी है वो भले प्लास्टिक की बनी हो लेकिन अच्छे क्वालिटी की है और उसकी जो बॉडी है वो स्टेनलेस स्टील की है, तो इसमें जंग भी नहीं लगेगा। तो ऑन the spot अगर कुछ सिलाना है या रिपेयर करना है उसके लिए तो ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में ही आपको मिल जाता है। उस कॉस्ट के हिसाब से तो बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। इस मशीन को चलाना तो बहुत ही ईजी है। ऊपर जो बटन दिया है ना उसको आप जैसे ही दबाओगे तो ये मशीन चलने लगता है, तो आप अपने हिसाब से इसे चला सकते हो। और कोई भी तरह का हैंड क्राफ्ट या पैच वर्क या सिंपल एम्ब्रॉयडरी भी इसमें बहुत अच्छे से बना सकते हो। इसको यूज़ करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले बॉबिन में अपने पसंद के कलर का धागा डाल दीजिए, जो भी कलर आपको यूज़ करना है। और उसके बाद आपको इस तरह की एक स्ट्रिंग मिलेगी, उसमें सबसे पहले आपको स्प्रिंग को डालना है, वो आपको मशीन के साथ ही मिलता है। और उसके बाद में आप बॉबिन को डाल दीजिए। बॉबिन को इसमें फिट करने के बाद में आप मशीन में आप देख सकते हो कि इस तरह का नॉब दिया हुआ है। यहाँ पे आपको बॉबिन को फिट करना है कुछ इस तरह से। देखिए जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, बस आप प्रेस करोगे तो वो फिट हो जाती है।
अब बॉबिन के ऊपर इस तरह का एक नॉब दिया होगा, उसमें से आपको थ्रेड को निकालना है। बहुत ही आसानी से वो हो जाता है। आप देख सकते हो कितने आसानी से मैंने ये थ्रेड को फिट कर दिया है। उसके बाद टेंशन कंट्रोल पे कुछ इस तरह से धागे को घुमाना है और नॉब को घुमा के इसको टाइट कर लेना है ताकि धागा हमारा फिट हो जाए। नेक्स्ट स्टेप पे अंदर आपको एक छोटा सा हुक दिख रहा होगा, इस हुक से आपको धागे को पास करना है। तो चलिए मैं आपको करके दिखाती हूँ। सबसे पहले धागे को आपको उस पार ले जाना है कुछ इस तरह से। जैसे आप उस पार ले जाओगे तो आपको धागा डालने में बहुत ही आसानी होगी। बस कुछ नहीं करना है, आपको धागे को उसमें अटका देना है। देखिए इस तरह से, इतना सिंपल है ये। अब सबसे आखिर में आपको थ्रेड डालना है। उसके लिए इस तरह का छोटा सा टूल दिया होता है मशीन के साथ में ही, जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से इसमें थ्रेड डाल सकते हो। और थ्रेड डालते ही हो गया आपका मशीन रेडी टू यूज़। तो चलिए जल्दी से इसको यूज़ करके देख लेते हैं कि ये कैसे काम करती है। अब यहाँ पे मैंने एक रुमाल लिया है जिसको कि मैंने दोबारा से फोल्ड कर लिया है, इसीलिए देखने के लिए कि कितना मोटा कपड़ा जो है वो सिला सकता है। तो अब इस रुमाल को जो है वो हम सिला कर देखते हैं। तो जब भी आप सिलाई करो, मशीन के नीचे जो पट्टी दी है इसको उठाना है सिंपली, और कपड़े को उसके बीचों बीच रखना है, मतलब सुई के नीचे आनी चाहिए कपड़ा, और बस उसको वापस से रख देना है। जैसे आप नॉर्मल मशीन में करते हो वैसे ही है इसका मैकेनिज़्म। अब मशीन चलाने के लिए ये जो नॉब है इसको आपको नीचे करना है, इस तरह से घुमाना है आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ताकि हमारी सुई जो है वो नीचे आ जाए और हम सिलाई स्टार्ट कर सकें। बस आपको इतना याद रखना है कि आपको पूरा नीचे की तरफ लाना है ताकि सिलाई आपकी जो है वो अच्छे से आ सके। तो हो गई हमारी मशीन रेडी टू यूज़। बस इस बटन को दबाते ही आप सिलाई कर पाओगे। बट आप जब भी यूज़ नहीं कर रहे हो या पॉज ले रहे हो तो इस तरह से इसको लॉक करके भी रख सकते हो। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो बहुत ही आसानी से आप इसको लॉक करके रखिए ताकि आपके एब्सेंस में वो इसको दबाए ना। इस डिवाइस को अपने हाथ में कुछ इस तरह से पकड़ना है कि आपका अंगूठा जो है वो स्विच के ऊपर आना चाहिए। तो देखा कितनी आसानी से मैंने ये स्टिच कर दिया, एकदम मशीन स्टिच की तरह लग रही है, बहुत ही मजबूत है। आप देख सकते हो कि कितने फटाफट से मैंने ये कर दिया है। तो आपको कोई भी छोटी मोटी सिलाई करना है, कभी हम पतले हो जाते हैं तो हमें टाइट कराना पड़ता है या कभी लूज़ कराने पड़ते हैं कपड़े, तो वो भी सब आप घर पे ही कर सकते हो। अब आप कोई भी दर्जी के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अपने कन्वीनियंस के हिसाब से आप कर सकते हो। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसको रखने में आपका ज़्यादा जगह भी नहीं जाएगा और इतना सस्ता ये मशीन है कि इसको कोई भी खरीद सकता है।
तो देखा आपने कितना इजी है इसको यूज़ करना। अगर आपके कोई छोटे मोटे पैचेस है वो तो आप मिनटों में ऐसे ही रिपेयर कर लोगे इसके सहायता से, राइट।
और दूसरी बात है कि ये हर एक तरह के फैब्रिक पे काम करता है, यानी कि अगर Denim है, पॉलिस्टर है, Silk है, वुलन है, कॉटन है, किसी भी तरह का फैब्रिक हो आप इससे सिला सकते हो। अगर आप एक प्रोफेशनल दर्जी हो या फैशन डिज़ाइनर हो या घर में ही अपने कपड़े सिला के पहनते हो तो ये प्रोडक्ट तो आपके लिए नहीं है, क्योंकि आपके लिए एक हैवी ड्यूटी मशीन चाहिए। तो एक फुल फ्लेजेड sewing machine हम जैसे लोगों के लिए तो नहीं है और बहुत ज़्यादा महंगा भी आता है, घर में ज़्यादा जगह ले लेता है। हम लोगों के लिए तो ये सही है क्योंकि वो थोड़ा बहुत पैच वर्क करने के लिए तो ये चल ही जाएगा। और ऐसा भी नहीं है कि आप इसको बस पाँच मिनट या दस मिनट के लिए चला सकते हो, आप इसको कंटिन्यूसली चला सकते हो जब तक आपको सिलाई करनी है। मशीन चलने पे ज़्यादा आवाज़ भी नहीं आती, तो ज़्यादा शोर शराबा भी नहीं होगा घर पे अगर आप इसको कंटिन्यूसली यूज़ करते हो तो। देखिए, हर एक ही कपड़े की सिलाई थोड़ी बहुत तो निकल ही जाती है, तो उतने से काम के लिए या तो हम कपड़ा फेंक देते हैं या दर्जी के पास जाते हैं। तो नेक्स्ट टाइम अगर आपका ऐसा कुछ भी होता है तो आप उसको जल्दी से घर पे खुद ही सिला सकते हो और आप उसको यूज़ कर सकते हो। इससे आपके पैसे भी बच जाएंगे और आपको टाइम पे चीज़ें मिलने लगेगी। So friends, that's all about this handy sewing machine. मैंने ये अमेज़ॉन से ख़रीदा है। अगर आपको भी पसंद आए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप खरीद सकते हो। कोई और क्वेश्चन पूछना है तो जल्दी से पूछ लीजिए कमेंट बॉक्स में, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो वीडियो पसंद आया तो जल्दी से Like कर दीजिए, Subscribe करिए मेरा चैनल और बेल बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो बहुत जल्द मिलती हूँ आपको एक और वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए friends, take care, bye bye.